नमस्कार, आदाब। NewsClick में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। 2019 के चुनाव बस अब शुरू होने वाले हैं और BJP अपनी पूरी ताकत के साथ इस चुनाव कैंपेन के लिए अपने अ, मैदान में उतर चुकी है। अ, इन पिछले पाँच सालों में BJP ने जिस तरीके से Social Media को एक तरीके से कंट्रोल करने की कोशिश करी है पूरी तरीके से, आज हम इसी विषय पर बात करेंगे शिवम जी से, जिन्होंने पेंगुइन से छपी ये किताब लिखी है, how to win an Indian election. ये दरअसल पहले BJP के साथ ही काम करते थे और इन्होंने फिर BJP को छोड़ दिया। हम इन सारे विषयों पर इनसे बात करेंगे। शिवम जी, बहुत बहुत शुक्रिया NewsClick में आने का। तो पहला सवाल तो यही कि आप कैसे जुड़े BJP के साथ, और आपने BJP तब ज्वाइन की थी जब आप यूएस में थे, तो उसके बारे में थोड़ा सा बताएं और ये बताएं कि जो एक मोदी फिनोमिना जिसकी बात की जाती है ख़ासतौर से देश के बाहर, उसके बारे में भी थोड़ा सा बताएं।
तो मैंने BJP ज्वाइन किया था 2012-2013 में। उस समय मैं अमेरिका में पढ़ाई कर रहा था, university of Michigan Ann Arbor में। वहाँ पे हम लोग जब न्यूज़ चैनल देखते थे तो एक ये सुनने को मिलता था कि देश में पॉलिसी पैरालिसिस है, देश में बहुत ज़्यादा करप्शन है, बहुत अलग अलग किस्म के स्कैम निकल के आते थे। रोज़ आदमी को सुनने को मिलता था कि ये टू जी घोटाला हो गया, ये कॉमनवेल्थ गेम्स का घोटाला हो गया, कोलगेट घोटाला हो गया जिसमें दो हज़ार करोड़ रुपए का नुकसान, लाख करोड़ का नुकसान हो गया। एक बहुत निराशावादी सोच देश में फैलती जा रही थी। उस समय लोगों ने ये तो मान ही लिया था कि जो सरकार उस समय देश को चला रही थी उस सरकार का हारना ज़रूरी है, क्योंकि अगर वो सरकार नहीं हारती है और लोग उसी के लिए वोट देते हैं तो इसका मतलब ये है कि इतने सारे घोटाले जो निकल के आ रहे हैं उनका भी वोटर पे कोई असर नहीं है। उस ज़माने में एक सोच बन रही थी कि कोई विकल्प चाहिए, एक बदलाव देश में आना ज़रूरी है। और उसी समय Narendra Modi जी जो गुजरात के उस समय मुख्यमंत्री थे, वो नेशनल स्टेज पे आए एक बहुत बड़े कैंपेन के साथ। उस कैंपेन के तहत उनने ये बताया कि अच्छा वो अगर प्रधानमंत्री बनते हैं तो देश में अच्छे दिन आएंगे। गुजरात मॉडल क्या है, उन्होंने देश को ये समझाया कि उनने गुजरात का एक कायापलट कर दिया है, एक विकसित राज्य का निर्माण किया है अपने गुजरात मॉडल के ज़रिए। उन सब चीज़ों को देखते हुए मैंने भी BJP ज्वाइन की और बहुत सारे अलग अलग यंग प्रोफेशनल्स जो कंसल्टेंसी में थे, बैंकिंग में थे, वो सब नौकरी वोकरी छोड़ के उन लोगों ने BJP ज्वाइन किया। एक citizens for accountable governance CAG करके एक संस्था थी जो प्रशांत किशोर जी उसको लीड कर रहे थे। वो एक संस्था बनी जिसमें बहुत सारे अलग अलग लोग बहुत अलग अलग फील्ड से आके जुड़े एंड एज वॉलंटियर उन लोगों ने भारतीय जनता पार्टी के लिए काम किया और भारतीय जनता पार्टी से ज़्यादा उन लोगों ने Narendra Modi के लिए काम किया।
उस सिनेरियो में जब मैं यूएस में था तो मैं भी एक वॉलंटियर के तौर पे भारतीय जनता पार्टी के साथ जुड़ा, ओवरसीज़ फ्रेंड्स ऑफ BJP के साथ काम किया, जो Social Media इनिशिएटिव्स थे जो BJP को सपोर्ट कर रहे थे उनके साथ काम किया, उनके लिए मैं कंटेंट लिखता था, काफ़ी सारे आर्टिकल्स लिखे उस ज़माने में। एक बहुत बड़ी उम्मीद लोगों में जागी थी कि कुछ बहुत अलग होगा, कुछ बहुत नया होगा। एंड ये उम्मीद अगर आप देखिएगा तो देश में लोगों को 2016-2017 तक फिर भी बंधी हुई थी। उस ज़माने में अगर Narendra Modi जी के खिलाफ कोई लिखता था Social Media में तो अचानक से जो ट्रोल आर्मी बोलते हैं, वो ट्रोल आर्मी हमेशा पार्टी के लोग नहीं थे, वो काफ़ी सारे लोग एक्चुअली वॉलंटियर थे, वो काफ़ी सारे लोग ऐसे थे जो वाकई Narendra Modi के एक नए भारत के प्रॉमिस में इतना विश्वास रखते थे कि किसी ने खिलाफ लिख दिया तो हज़ारों लोग उसके खिलाफ कमेंट करने चल देते थे। एकदम भी मतलब पूरा नैरेटिव और डिस्कोर्स वन साइडेड था उस ज़माने तक, 2016-17 तक। आज के डेट में अगर आप देखिएगा तो एक बहुत बड़ा परिवर्तन यही आया है कि वो डोमिनेंस टूट गया है। बाय एंड लार्ज पॉलिटिक्स आज के देश में जो देश की हो रखी है आज की तारीख में, उसमें ऐसा है कि कॉरपोरेट इंटरेस्ट डोमिनेट करते हैं। एक चुनाव लड़ना इतना महंगा काम है, एक भारतीय जनता पार्टी की साइज़ की पार्टी चलाना इतना महंगा और इतना बड़ा ऑपरेशन है कि कोई भी बहुत ऑनेस्टली उस काम को नहीं कर सकता है। ये जनता के डोनेशन पे नहीं चल रहा है। तो किताब लिखने का एक बहुत बड़ा कारण ये भी है कि मैंने पॉलिटिक्स अंदर से देखा है। प्रशांत किशोर जी के साथ काम किया Congress के कैंपेन में इन पंजाब, उसके अलावा BJP का जितना नॉर्थ ईस्ट में कैंपेन्स था वो देखा, उत्तर प्रदेश का भारतीय जनता पार्टी का कैंपेन देखने का मौका मिला। तो वो सब देख के मुझे जो समझ में आया, मुझे ये देखा कि वोटर आज के डेट में गुमराह किया जा रहा है। Social media and conventional media दोनों उसका एक पार्ट है, पर उसके अलावा सिस्टम भी ऐसा हो चुका है कि कोई बहुत ऑनेस्टली पॉलिटिक्स आज के डेट में कर ही नहीं सकता है। सिर्फ अपना मैसेज और सिर्फ अपना ब्रांड पहुंचाना, सिर्फ कार्यकर्ता को इंगेज रखना इतना बड़ा ऑपरेशन है। आज के डेट में कोई भी पार्टी अगर चलेगी तो सिस्टम ऐसा हो चुका है कि आप कॉर्पोरेट फंडिंग पे डिपेंड कीजिएगा। जो कॉर्पोरेट्स आपको फंड करेंगे उसका अब एक नया सिस्टम आ गया है इलेक्टोरल बॉन्ड्स का, जिसमें अनोनिमसली डोनेट कर सकते हैं पॉलिटिकल पार्टी को। तो भले ही आपने उस बद, उसके बदले में किसी कॉर्पोरेट हाउस के लिए कुछ किया, आपने कोई पॉलिसी ही बदल दी एक कॉर्पोरेट हाउस को बेनिफिट करने के लिए, देश में आज के डेट में कोई तरीका नहीं है कि साबित हो पाए, क्योंकि वो जो पैसा पॉलिटिकल पार्टी को दे रहा है वो आज के डेट में अनोनिमस है। आप क्विड प्रो को नहीं दिखा पाइएगा, लिंक नहीं कर पाइएगा। फॉरेन फंडिंग इस सरकार ने अलाउ कर दी पॉलिटिकल पार्टीज़ की, ये एक बहुत बड़ा चेंज है। पहले पॉलिटिकल पार्टीज सिर्फ अपने प्रॉफिट का, मुनाफे का 7.5% डोनेट कर सकती थी, ये लिमिट हटा दी गई इस सरकार में। तो भले ही ये बोलते हैं कि ज़्यादा ऑनेस्ट हैं, एक ऑनेस्ट पॉलिटिकल गवर्नेंस ला, लाना चाहते हैं, बट पॉलिटिकल फंडिंग के साथ इन लोगों ने जो किया है उससे ये बहुत साफ है कि कॉरपोरेट पैसा इन पॉलिटिक्स बढ़ा है एंड करप्शन इन पॉलिटिक्स बढ़ा है।
आपने जैसे शुरू में ही बताया कि आप जिस दौर में BJP के साथ जुड़े उसमें एक बहुत बड़ा कारण था करप्शन की वजह से कि इससे पिछले जब चुनाव हुए तो उसमें करप्शन एक बहुत बड़ा मुद्दा था। और आपने अभी ये भी बताया कि BJP के आने से भी वो करप्शन दरअसल रुका नहीं है, वो बस बढ़ भी गया है बहुत हद तक और वो अनोनिमस हो गया है बहुत ज़्यादा। तो इसी से जोड़ के मैं आपसे पूछना चाहती हूँ कि क्या हुआ कि आपको लगा कि अब मैं BJP के लिए काम नहीं कर सकता, जो आपने सोचा था वो उस तरह की पार्टी या वो नेता मोदी जी उस तरीके के नहीं निकले, कौन सी ऐसी चीज़ थी जिससे आपको लगा कि मैं BJP के साथ काम नहीं कर सकता? और आप BJP के लिए काम क्या करते थे? मतलब
जी, तो मैं BJP का डेटा एनालिटिक्स संभालता था। राम माधव जी हैं, BJP के नेशनल जनरल सेक्रेटरी हैं, तो उनके ऑफिस के लिए नॉर्थ ईस्ट का जितना डेटा एनालिटिक्स था वो संभालता था मैं। तो वहाँ पे हम लोगों ने काफ़ी टेक्नोलॉजिकल टूल्स बनाए, जीआईएस मैपिंग हम लोगों ने पॉलिटिक्स में यूज़ करना चालू किया, जिससे अलग अलग टाइप के डेटा सेट को नक्शे पे प्लॉट करके देखा जा सकता था कि पार्टी कहाँ अच्छा कर रही है, पार्टी कहाँ अच्छा नहीं कर रही है। बूथ स्तर का हम कैलकुलेशन करते थे कि कौन सा बूथ भारतीय जनता पार्टी के लिए अच्छा है, कौन सा बूथ कमज़ोर है, कौन सा बैटल ग्राउंड है जहाँ थोड़ा सा मेहनत करने से जीता जा सकता है। इससे दो तीन बड़ी चीज़ें होती थी। एक तो माइक्रो टारगेटिंग ऑफ कम्युनिटीज़ हो जाता था इस डेटे डेटा की वजह से, क्योंकि जो छोटी कम्युनिटीज़ हैं जिस पे कोई भी ध्यान नहीं दे रहा है, जो आज के डेट में किसी का भी वोट बैंक नहीं है। अगर आप भारतीय जनता पार्टी की स्ट्रैटेजी देखिएगा तो उन्होंने काफ़ी उन कम्युनिटीज़ को टारगेट किया है जो किसी और पार्टी के साथ नहीं थी। उत्तर प्रदेश का अगर उदाहरण लिया जाए तो जैसे यादव हैं तो वो एक पर्टिकुलर पार्टी को वोट डालते हैं, पर बहुत सारी ओबीसी कम्युनिटीज़ हैं जिनकी ऐसी कोई पार्टी नहीं है, जो कि बेसिकली स्विंग वोटर थे। तो भारतीय जनता पार्टी ने फैसला किया कि अगर उन वोटर पे फोकस किया जाए, उन वोटरों का वोट लेने का कोशिश किया जाए जो नॉन जाटव दलित हैं, उनका वोट लेने का कोशिश किया जाए, तो डेटा एनालिटिक्स के थ्रू इसका समीकरण निकाला गया कि कौन से सीटों पे इन वोट से असर पड़ेगा, कौन से बूथ ऐसे हैं जहाँ पे ये वोट कॉन्सेंट्रेटेड हैं। फिर काफ़ी सारे फोकस ग्रुप डिस्कशंस हुए, सर्वे होते थे, जिससे ये देखा जाता था कि कौन सा मुद्दा ऐसा है जो इस ग्रुप के साथ कनेक्ट कर रहा है। उन मुद्दों को लेते हुए उसी को फिर social media, WhatsApp, conventional media जो ऑन ग्राउंड कैंपेन है उसके थ्रू बिल्ड किया जाता था। हुआ क्या कि उम्मीदें थी बहुत सारी सरकार से कि एक विकसित देश बनेगा, एक करप्शन फ्री देश बनेगा, वो तो नहीं ही हुआ। पॉलिसी काफ़ी चेंज की सरकार ने जिससे कि साबित भी ना हो पाए कि करप्शन हुआ है, जबकि ये बात बहुत साफ है कि चुनाव में खर्चा बढ़ा है पिछले कुछ सालों में। अगर आप देखिएगा तो नए टेक्नोलॉजीज आई हैं, ये थ्री डी रैली हो गया, वीडियो वैन हो गया। अगर आप अखबार पलट के देख लीजिए, उसमें आप देख लीजिए कि कितने विज्ञापन आ रहे हैं। एक अखबार में, नेशनल न्यूज़पेपर में, एक अखबार में अगर आप विज्ञापन डाल रहे हैं तो इसका मतलब आप एक दिन में करोड़ों का खर्चा कर दे रहे हैं सिर्फ उन विज्ञापन के ऊपर। तो उस तरह की जो चीज़ें हैं उससे ये तो साफ है कि चुनाव का खर्चा हो रहा है।
दूसरी बात यह भी साफ है कि ये स्मॉल डोनेशन से नहीं चल रहा है, जिस तरीके का बड़ा अमाउंट है। तो जो करप्शन फ्री गवर्नेंस का एक्सपेक्टेशन था वो तो नहीं ही हुआ। पर देखिए, देश में जो निराशा फैली हुई है, आज के डेट में जनता ये भी नहीं मान रही है कि पार्टी बदल देने से करप्शन सॉल्व हो जाएगा, या फिर पार्टी बदल देने से जो नौकरियां नहीं मिल पा रही हैं, जो फार्मर्स क्राइसिस है, किसानों की हालत देश में आज बहुत ख़राब है, एमएसपी जो बढ़नी थी उस प्रकार से नहीं बढ़ पाई है, जहां एमएसपी बढ़ी भी है वहां एमएसपी मिल नहीं पा रही है किसान को। तो ये सारी दिक्कतें हैं। पर देश में आज के डेट में ये भरोसा नहीं है लोगों को कि सरकार बदल देने से ये प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। पर अगर इस सरकार को आप देखिएगा तो एक बहुत गंदी तरह की राजनीति की गई है जिसमें वोटर से इमोशन के तौर पे वोट मांगा गया है। अपने विकास की छवि दिखा के वोट मांगने का तो अब प्रयत्न भी नहीं किया जा रहा है। आज के डेट में सरकार की कोशिश क्या है कि अच्छा देखो हमने पाकिस्तान को मार दिया, पुलवामा हमला हुआ था, Congress प्रो पाकिस्तान है, प्रो मुस्लिम है। प्रधानमंत्री जब गुजरात दौरे पर गए थे गुजरात चुनाव से पहले, स्टेज पे खड़े होके उन्होंने बहुत सरलता से ये कह दिया कि अरे पाकिस्तान से मिली हुई है Congress, मेरे को गुजरात में हराने के लिए पाकिस्तान के साथ मिलके ये काम कर रहे हैं। अगर कोई प्रधानमंत्री के स्तर पे आदमी ऐसे आरोप लगा दे, सरकार का सारे तंत्र आपके हैं, पुलिस आपकी, आईबी आपकी, पर आप स्टेज पे चढ़ के ऐसा बोल दीजिए बस ऑपोजिशन के बारे में, उसमें कोई इन्वेस्टिगेशन नहीं, कोई कुछ नहीं। तो एक नॉर्मल आदमी के लिए जो कुछ अच्छा करना चाहता है राजनीति में, जो एक राजनीतिक पार्टी के साथ जुड़ा हुआ है देश का भला देखने के लिए, देश में विकास देखने के लिए, उस स्तर पे बहुत ख़राब लगता है। वही चीज़ फिर कर्नाटका में भी हुई। इनने जाके वहाँ पे जैसे बी एस येदियुरप्पा जी के करप्शन की बात चल रही थी, रेड्डी ब्रदर्स जो माइनिंग स्कैम में इन्वॉल्व है उनने भारतीय जनता पार्टी ज्वाइन की, तो उसकी बात चल रही थी। वो नैरेटिव जो था, प्रधानमंत्री ने एक झूठ बोल के स्टेज से वो पूरा नैरेटिव पलट दिया। स्टेज पे चढ़े, बोला कि भगत सिंह से जेल में कोई मिलने नहीं गया था, कि Congress वालों को तो बिल्कुल परवाह नहीं है, Congress का कभी कोई मिलने नहीं गया। ये हिस्टोरिकल फैक्ट नहीं है, नेहरू जी मिलने गए थे। पूरा ट्विटर पे लोग लग गए ये समझाने के लिए कि प्रधानमंत्री को हिस्ट्री नहीं आती है। अंदर से पार्टी देखते हुए ये बात बहुत साफ है कि प्रधानमंत्री को अगर हिस्ट्री पता करना है, इतिहास पता करना है, तो उनके पास हजारों तरीके हैं। उन वो पूरा एक पीएमओ होता है, पूरा एक सेक्रेटेरिएट होता है, भारतीय जनता पार्टी का एक पूरी टीम उनके साथ लगी हुई है। अगर उनको पता करना है भगत सिंह से कौन जेल में मिलने गया है, बहुत आसान काम है। पर उन्होंने फिर भी ये स्टेज पे चढ़ के बोला और फिर पूरा डिस्कोर्स फिसल गया। ना कोई करप्शन की बात रही, ना कोई रेड्डी ब्रदर्स की बात रही, बात सिर्फ इस पे आ गई कि प्रधानमंत्री को हिस्ट्री नहीं आता है, ट्विटर पे सब करेक्ट कर रहे हैं, अपने भाषण में Congress के नेता करेक्ट कर रहे हैं। तो इस तरह की जो राजनीति है जहाँ पे आप एक षड्यंत्र के तहत कुछ गलत बोल दें, कुछ झूठ बोल दें, जिससे पूरा कॉन्वर्सेशन ही डिरेल हो जाए, इस तरह की राजनीति का समर्थन मुझे लगता है देश में किसी को भी नहीं करना चाहिए। ये जनता को बहकाने की राजनीति है, ये विकास की राजनीति नहीं है जिससे देश का कुछ भला हो।
जी। अ, एक चीज़ और जो कि BJP के बारे में ख़ासतौर से आ, कुछ सालों से अभी जिस तरीके से प्लेट Social Media प्लेटफॉर्म्स के का इस्तेमाल वो कर रहे हैं, उसके बारे में जो कयास लगाए जा रहे हैं कि इनसाइड BJP वो लोग कैसे आ, वो क्या सोच, अब आप ये तो हम लोग नहीं बैठ के बता सकते कि पूरी पार्टी एक उस स्तर पे क्या सोच रही है, लेकिन वो अगर आप थोड़ा बहुत बता सकें कि वो अंदरूनी तरह से वो किस तरीके से काम करते हैं, कि जैसे कि आपने बोला कि जिस तरीके से उन्होंने डिस्कोर्स पूरा चेंज कर दिया, और ये सिर्फ इन इलेक्शंस की बात नहीं हुई है, पिछले पाँच छः साल से यही चल रहा है कि आप दरअसल मुद्दों पे बात नहीं कर रहे हो, आप बहुत ही बेवजह की चीज़ों पे बात कर रहे हैं। तो उसके बारे में थोड़ा सा अगर आप बता सकें।
तो देखिए, एक बहुत बड़ा कंपोनेंट ये है कि लोग बोलते हैं BJP IT cell के बारे में। अगर आप देखिएगा कि आज के डेट में Social Media पे, व्हाट्सएप पे जो नैरेटिव बन रहा है, जो विषय है जिसके बारे में जनता बात कर रही है, वो विषय कहाँ से आ रहे हैं, तो ऑफिशियल BJP चैनल से नहीं आ रहा है। आजकल फेसबुक ये एड लाइब्रेरी करके एक नया चीज़ निकाला है जिसमें बताते हैं कि किस पेज ने कितना खर्चा किया प्रचार में। तो पे, ऐसे ऐसे पेज हैं जो एक एक करोड़ पचास पचास लाख रुपए महीना खर्चा कर रहे हैं। ये we support Narendra Modi type के पेजेस हैं, नेशन विथ नमो टाइप के पेजेस हैं, जो ऑफिशियली पार्टी के नहीं हैं, बट ये करोड़ों खर्चा कर दे रहे हैं महीने, तो कहीं से तो इनके पास भी फंडिंग आ रहा है। और ये पेज हैं जो Fake News सर्कुलेट कर रहे हैं, ये पेजेस हैं जो कि एक नैरेटिव फॉर्म कर रहे हैं, जो बेसिकली समाज को बांट के काम कर रहा है। आज के डेट में ये है कि इनको पता है कि अपने डेवलपमेंट के मैसेज से वोट नहीं ला सकते हैं। जनता उसमें विश्वास नहीं कर रही है क्योंकि दो करोड़ नौकरियों का वादा किया था, वो दो करोड़ नौकरियां कभी आई नहीं। किसानों के लिए ये ऐसा कुछ देश में कर नहीं पाए हैं। अब इन्होंने एक पेंशन योजना अनाउंस कर दी है, दो हज़ार रुपये ट्रांसफ़र का योजना अनाउंस किया है, जिससे किसान बहुत ज़्यादा खुश नहीं है क्योंकि वो बोल रहे हैं एक तो ये भी नहीं पहुंच रहा है, ये पहुंचेगा भी तो इससे बहुत बड़ा बदलाव नहीं आना है। लाखों के कर्जे चढ़ चुके हैं किसान पे, जो मिनिमम सपोर्ट प्राइस मिलना चाहिए वो नहीं मिलना चाहिए, मिल पा रहा है उनको। जो इरिगेशन की व्यवस्था होनी चाहिए थी वो नहीं हुई है। तो डेवलपमेंट के नाम पे आज के डेट में इन्हें वोट नहीं मिलेगा। इकोनॉमी अगर आप देखिएगा तो इनने जीडीपी के मापदंड ही चेंज कर दिए हैं, फिर भी इकोनॉमी स्लोअर है यूपीए के समय से। तो ये सब करने के बाद भी ये अपना मैसेज नहीं पहुंचा पा रहे हैं। तो इन्होंने ये देखा कि अगर इसके नाम पे वोट नहीं मिलेगा तो वोट किस चीज़ के नाम पे मिलेगा। भारतीय जनता पार्टी एक ऐसी पार्टी है जो कि बहुत प्रो हिंदू मानी जाती है। तो इन्होंने देखा कि उस छवि से ये इतना कंसोलिडेशन कर सकते हैं वोटों का कि उससे वोट मिले। तो जो Social Media है, व्हाट्सएप है, इसके जरिए एक मैसेजिंग ये जाता है कि देखो मुस्लिम पॉपुलेशन हिंदू पॉपुलेशन को ओवरटेक कर लेगा दो हज़ार तीस में, 2040 में। ऐसा कुछ नहीं हो रहा है। अगर आप आंकड़े देखिएगा तो मुस्लिम पॉपुलेशन कोई ओवरटेक नहीं कर रहा है हिंदू पॉपुलेशन को, बट ये एक मैसेज और एक धारणा फैलाई गई है। इस बुक में एक कैलकुलेशन है जो दिखाती है कि इक्वल होगा Muslim population to Hindu population in 2274 and उस समय ग्लोबल आबादी वुड बी 190 बिलियन। तो हम लोग सब ओवर पॉपुलेशन से ही मर जाएंगे, उससे कहीं ज़्यादा पहले।
दूसरी तरफ मैसेज इस तरह का जाता है कि Congress पार्टी हो या फिर जो रीजनल पार्टी हैं, बीएसपी हो, समाजवादी पार्टी हो, वो प्रो मुस्लिम पार्टीज़ हैं, तो अगर भारतीय जनता पार्टी को वोट नहीं डालते हो तो मुसलमान हावी हो जाएगा, यादव हावी हो जाएगा, दलित हावी हो जाएगा। एक इस तरह का कंसर्टेड मैसेजिंग जा रहा है। तो भाषण दिए गए पुलवामा के बाद, उसमें जेएनयू स्टूडेंट्स को ब्लेम किया गया। कुछ व्हाट्सएप गाने बन के आ गए 24 घंटों के अंदर, एंड उन गानों में ये था कि दुश्मन देश के अंदर है, देश के अंदर के दुश्मन को मारना ज़्यादा ज़रूरी है वरना पाकिस्तान की क्या औकात। 24 घंटे में जो इस तरह के गाने बने, इसके पीछे एक बहुत बड़ी मशीनरी है, एक बहुत बड़ा कंसर्टेड एफर्ट है। ये पहले से प्लान होता है कि ऐसा नैरेटिव बनना है, उसके बाद ये कंटेंट बनता है, पुश आउट होता है, इसके पीछे करोड़ों खर्च किए जाते हैं कि ये जनता तक पहुंचे। और ये मैसेज जो व्हाट्सएप मैसेजेस हैं, जो फेसबुक मैसेजेस हैं, ये गांव-गांव में पहुंच रहे हैं। एक रिलायंस जियो का भी बहुत बड़ा रोल है कि सबके हाथों में आज के डेट में स्मार्टफोन और एक जीबी डेटा है। इतनी बेरोजगारी है कि जनता दिन भर बैठ के वीडियो देख रही है, और ये BJP ने सिस्टमैटिक तरीके से अपने कैंपेन का एक हिस्सा बना दिया है इसको आज।
तो आपने BJP के साथ के कैंपेन के लिए नॉर्थ ईस्ट में ख़ासतौर से बात आ, काम भी किया, और नॉर्थ ईस्ट एक ऐसा आ, हिस्सा था देश का जहां अभी तक वो लोग नहीं पहुंच पा रहे थे, लेकिन अब उन्होंने वहां अपना अपनी ज़मीन बनाई है। ऐसा ऐसी जगह जहां अभी तक वो उनकी पहुंच नहीं थी, वहां पे जब अब वो पहुंच चुके हैं, अब काफ़ी मजबूत स्थिति में आने लगे हैं, तो नॉर्थ ईस्ट के लिए क्या फ्यूचर रहेगा?
तो त्रिपुरा के कैंपेन में तो मैं खुद लीड कर रहा था, सात महीने में त्रिपुरा में था। एक बहुत इंटरेस्टिंग केस स्टडी था वो। सीपीआईएम की सरकार वहाँ पिछले पच्चीस सालों से थी, मानिक सरकार पिछले बीस साल से मुख्यमंत्री थे वहाँ पे, काफ़ी सिंपल आदमी थे। भारतीय जनता पार्टी क्योंकि वामपंथी सरकार को गिराना, लेफ्ट की जो सरकार है उसको गिराना, एक नैरेटिव बैटल भी था इनके लिए। सेंटर से काफ़ी प्रेशर लगाया गया कि ये चुनाव तो हमें जीतना है। वहाँ पे जितने पुराने Congress के नेता थे उन सबको भारतीय जनता पार्टी में मर्ज करवाया गया, तो एक काडर तो आपका वहीं क्रिएट हो गया। दूसरा, जो मानिक सरकार की सरकार थी वहाँ पे जो चल रही थी, वो एक बहुत सिंपल और एक अच्छी गवर्नमेंट थी इन द सेंस कि इंसर्जेंसी उनने वाकई वहाँ पे ख़त्म की। सेवेंथ पे कमीशन वहाँ पे उन लोगों ने लागू नहीं किया क्योंकि मानिक सरकार ने वहाँ स्टेट गवर्नमेंट के एम्प्लॉयज़ को समझा रखा था कि भाई स्टेट बजट में पैसा नहीं है, अगर विकास का कार्य करना है तो technically on paper fourth pay commission पे राज्य चल रहा था एंड फाइव एंड हाफ था डीए वगैरह मिला के एक्चुअल अमाउंट में, तो लोगों की तनख्वाह बढ़नी थी पंद्रह बीस हज़ार अगर सेवन्थ पे कमीशन आ जाए तो। भारतीय जनता पार्टी, हम लोगों ने कैलकुलेशन करके दिया कि एक लाख साठ हज़ार वहाँ पे सरकारी कर्मचारी हैं, 27 लाख वोटिंग पॉपुलेशन स्टेट का, तो एक लाख साठ हज़ार बहुत बड़ा नंबर होता है, और 61,000 पेंशनर्स हैं।
इन सबको आप अपने साइड लेके आ सकते हैं सिर्फ एक प्रॉमिस से। अगर ये बोल दीजिए कि सेवेंथ पे कमीशन ला रहे हैं हम, तो भारतीय जनता पार्टी के नेताओं ने प्रॉमिस कर दिया। उसके बाद हमने काफ़ी पर्चे प्रिंट किए, सरकारी ऑफिस तक ये मैसेज पहुंचा कि सेवेंथ पे कमीशन में किसकी तनख्वाह कितनी बढ़ेगी, टेबल्स एंड ग्राफ्स गए काफ़ी सारे। तो इस बस इस एक प्रॉमिस से सारे सरकारी कर्मचारी आपके साथ आ गए। मानिक सरकार टू हिज क्रेडिट, ये सब होने के बाद भी उनने ये नहीं बोला कि अच्छा हम भी दे देंगे सेवेंथ पे कमीशन। उनने ये समझाना चालू किया कि स्टेट का बजट के लिए ये नुकसानदेह क्यों है and why it is unreasonable for a state like Tripura to promise seventh pay commission. But obviously जहाँ लोगों का अपना फाइनेंसेस इन्वॉल्व है, जहाँ उनका खुद का फ़ायदा हो रहा है, ये सब एक्सप्लेनेशन कौन सुनेगा कि स्टेट बजट में पैसा नहीं है। तो वहाँ हम भी जब ऑफिस में डिस्कस करते थे तो मैं भी बोलता था कि हम लोग पक्का यहाँ सरकार बनाएंगे और पिछले सरकार से ज़्यादा बेकार सरकार बनाएंगे, बट सरकार बनेगी भारतीय जनता पार्टी की ज़रूर।
अभी जो हम देख रहे हैं ख़ासतौर से चुनाव कैंपेन के समय हम देखते हैं कि Social Media का इस्तेमाल तो खैर बहुत ज़्यादा हो गया है, लेकिन उसी के साथ साथ जो डिस्कोर्स है उसका स्तर इतना ज़्यादा गिर चुका है कि कई बार लगता नहीं है कि ये राजनीति, मतलब एक देश की राजनीति राजनेता ये सारी बातें कर रहे हैं। और तो आपको क्या लगता है कि Social Media ने क्या इस राजनीति के स्तर को इतना कम किया है, या फिर दरअसल स्तर ऐसा ही था और ये इसको बस एक नया प्लेटफॉर्म मिल गया है लोगों तक अपना पहुंच बनाने के लिए?
तो देखिए, Social Media की वजह से स्तर गिरा तो है। पहले क्या होता था कि सिर्फ क्योंकि अखबार थे एंड ये डिजिटल मीडिया प्लेटफॉर्म्स थे, न्यूज़ चैनल थे, तो कोई भी नेता अगर कुछ बोल रहा है तो उसको थोड़ा रिस्पॉन्सिबिलिटी दिखाना पड़ता था। उसको ये दिखाना पड़ता था कि बिल्कुल कुछ गलत ना बोल दे, बिल्कुल कुछ नकली ना ले आए जनता के सामने, क्योंकि पकड़ा जाएगा। न्यूज़ चैनल भी एक वेरिफिकेशन करते थे, उनके पास भी एक स्टाफ होता था जो फैक्ट चेक कर सके, ग्राउंड रिपोर्टर्स होते थे जो कि वाकई स्पॉट पे पहुंच जाएं और चेक कर लें। न्यूज़ का लेकिन मॉडल आज के डेट में बदल गया है। बहुत सारे चैनल अब ऐसे हैं जो कि अफोर्ड भी नहीं कर सकते हैं कि रोज़ रोज़ एक नया शो प्रोड्यूस करें, किसी को ग्राउंड पे भेजें रिपोर्टेज के लिए, ये बहुत महंगा होता है। इससे कहीं सस्ता है कि आपने दस पार्टी के प्रवक्ताओं को बुलाया, साथ में बैठाया और बोला कि अच्छा ये मुद्दा है, डिबेट कर लीजिए। Social media on the other hand ऐसा हुआ है कि उसने स्पीड बढ़ा दी है सब चीज़ों की। अब वेरिफिकेशन का कोई वेट नहीं करता है। जैसे ही खबर आई किसी ने ट्वीट किया, जैसे ही किसी ने कोई फोटोशॉप्ड इमेज भी देखा, वो कभी देख के वेरीफाई नहीं करेगा। न्यूज़ प्लेटफॉर्म पे क्या होता था कि एक रिस्पॉन्सिबिलिटी होती थी कि न्यूज़ वेरीफाई करे कुछ भी चलाने से पहले। Social Media में वो वेरिफिकेशन नहीं है। और बहुत आदमी जो Social Media पे Fake News फैला रहे हैं वो इसलिए नहीं फैला रहे हैं क्योंकि वो कुछ गलत फैलाना चाहते हैं, वो इसलिए फैला रहे हैं क्योंकि वाकई उनको उस न्यूज़ पे विश्वास है। वो उनके वर्ल्ड व्यू और जो बायस एक आदमी का होता है, अगर किसी को लगता है कि अच्छा नहीं मुसलमान वाकई बदमाश हैं, हिंदू से कम पेट्रियाटिक हैं, देश के लिए खतरनाक हैं। तो उसके पास कहीं सीरिया का भी वीडियो आता है ये देखते हुए कि कोई मुस्लिम आदमी मारपीट कर रहा है, तो वो सर्कुलेट कर देता है ये बोल के कि अच्छा आजमगढ़ का वीडियो है, देखो मैं तो कह ही रहा था कि ऐसा होता है। तो इस तरह की जो चीज़ें हैं जिसने हर आदमी को एक रूप से पत्रकार बना दिया है, इंफॉर्मेशन डेसिमेशन मीडियम बना दिया है, हर आदमी आज के डेट में कंटेंट डाल रहा है, हर आदमी का एक अपना फॉलोइंग बनते जा रहा है, एंड वो जो उसको फॉलो कर रहा है वो उसके वर्ल्ड व्यू से अग्री करता है, उसका बायस एंड जिसको वो फॉलो कर रहा है उसका बायस सेम है, तो वो कंटेंट को कभी वेरीफाई नहीं करेगा। लेफ्ट में भी यही है, राइट में भी यही है। अगर आप ऑल्ट न्यूज़ जैसी वेबसाइट देखिएगा जो कि चेकिंग करती है फैक्ट्स की, बूम लाइव एक है जो कि बताता है कि क्या Fake News है क्या एक्चुअल है, तो उनकी फॉलोइंग जो है वो भी वन साइडेड ही है। वो आपस ही में रीट्वीट करके ये डिबेट करके कि अरे देखो Fake News को हमने बस्ट कर दिया, हमने सच्चाई उजागर कर दी, वो वही करके खुश हो जाते हैं अपने एक एको चेम्बर में। दूसरी तरफ जो Fake News सर्कुलेट कर रहा है वो अपना Fake News देख के खुश होते रहते हैं। दोनों चीज़ें कभी एक साथ मिलती नहीं हैं। जो करेक्शन है वो उस आदमी तक नहीं पहुंच रहा है जिसने वो गलत खबर देखी है, और जो गलत खबर है वो इस करेक्शन से मर नहीं रही है। भले ही आपको लग रहा है कि आपने उसको डिबंक कर दिया है तो ख़त्म हो गई, लेकिन वो लोगों में पहुंच रही है।
लेकिन वो लोगों में पहुंच रही।
तो Social Media इस मामले में एक बहुत घातक मीडियम है। कौन एडवर्टाइज कर रहा है, कौन कंटेंट स्पॉन्सर कर रहा है, ये बता पाना लगभग नामुमकिन है। इस पे फेसबुक भी अपने पॉलिसीज़ चेंज कर रहा है। उनको अमेरिका के ये Congress में समन किया गया, उनको जर्मनी में पार्लियामेंट में समन किया गया, उनको इंडिया में समन किया गया पार्लियामेंट में, एक कमेटी ने बुलाया जो अनुराग ठाकुर जी हेड कर रहे थे। उस उसमें मतलब बेसिकली हर देश ऐसा है जो कि देख रहा है कि इन प्लेटफॉर्म का गलत इस्तेमाल चुनाव के दौरान हो रहा है। तो इस तरह के सर्कमस्टेंस में सोल्यूशन तो ढूंढना पड़ेगा, और ये पूरा अंतर्राष्ट्रीय प्रॉब्लम है, एक पूरा ग्लोबल प्रॉब्लम है, और इसका सोल्यूशन भी टेक्नोलॉजी से ही आएगा।
चलिए, हमारे साथ बात करने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। देखते हैं 2019 के चुनावों का क्या नतीजा होता है। आपकी किताब के लिए आपको बहुत बहुत शुभकामनाएं। न्यूज़ क्लिक देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया।